यह मूवी रॉंग्टन मूवी सीरीस से अलग कॉंसेट पर है जिसे हम इस मूवी में मिस करेंगे साथी में मूवी में बाकी रॉंग्टन मूवी के पार्ट्स के तरह स्लेशर सीन्स देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन इस मूवी का एंड बहुत ही ट्विस्टेड है तो हमारे साथ में इस वीडियो के एंड तक बने रहीएगा तो अब हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और चलते हैं हमारे वीडियो की ओर शुरुआत में हम एक ओल्ड मैं स्कॉट को देखते हैं जो कि पुलिस स्टेशन में अपने गुम हो चुकी बेटी की रिपोर्ट लिखवाने आया था जो कि अपने पांच दोस्तों के साथ में शेयर से दूर टाउन में ट्रेकिंग करने गई थी लेकिन देड़ मैने से उन सभी च्छो लोगों का अता पता नहीं था पुलिस ओफिसर स्कॉट की बातों को ज़्यादा सिरिसली नहीं लेता फिर स्कॉट एक होटल में पहुचता है जहां से उसकी बेटी जेन ने उससे आखरी बार फोन पर बात की थी लेकिन उस होटल से भी स्कॉट को कुछ पता नहीं चलता फिर जेन के फादर टाउन के एक बार में पोचते हैं जहां पर उससे एक आडमी कहता है कि अगर उसकी बेटी और उसके दोस्त जंगल में गए हैं तो वो उसे डूंडा बंद करते हैं क्योंकि जंगल से कोई भी जिन्दा वापस नहीं आता और ये सीन इसी के साथ में यही कपल भी था जिनका नाव लुइसंग और गेरी था वे सबी फ्रेंड्स डारलास के कार से थे और तभी अचनक कार का एक टायर फटता है जिससे की गाड़ी अंबैरेंस होती है और उनका एक्सिडेंट होते होते भी बचता है फिर वे जल्दी से अपनी कार का टायर चेंज करते हैं और आगे टाउन की ओर बढ़ते हैं लेकिन कोई उन्हें जंगलों के बीचो बीच से देख रहा होता है और उन्हें इसके कोई ख़बर नहीं होती फिर वे उसी होटल में चेक इन करते हैं जहाँ पर जेन के पिता आये थे होटल में चेक इन करते समय जेन और उसके बाकी फ्रेंड्स को होटल मेनेजर ये वार्निंग देती है कि अगर वो ट्रेकिंग पर जाने की सोच रहे हैं तो ट्रेक के रास्ते से बिल्कुल भी ना बटके और फिर सभी उस होटल मेनेजर की बातों को एग्नोर करके अपने रूम में चले जाते हैं जिसके बाद वो सभी टाउन के बार में पहुच जाते हैं जहांपर उनकी बहस एक बुड़े व्यक्ति से होती है लेकिन जेन जैसे तेसे उस जगड़े को संभाल लेती है फिर उन सभी को बार से बार निकलते समय एक अंजान व्यक्ति उनकी कार के पास में खड़ाओा दिखाई देता है जो की उनकी कार में कुछ कर रहा होता है जिसे एडम पहले तो बागने को कहता है लेकिन जब वो वहां से नहीं बागता तो वो उसके तरफ बोटल फिकता है जिसके बाद वो आदमी वहां से चला जाता है फिर सबी वापस होटल में अपने रूम में आते हैं जहाँ पर जेन अपने फादर को फोन करके बताती है कि वो कल ट्रेकिंग के लिए निकलने वाले है और यही जेन के दौरा अपने पिता को किया गया आगरिकॉल था अपने फादर से बात करने के बाद जेन डारलस के पास उसके बेट पर आती है और दोनों इंटिमेट होते हैं जिनें बाहर से कोई देख रहा होता है जेन अगली सुबह जल्दी जोगिंग के लिए जाती है जहापर उसे रास्ते में एक ओरत और एक छोटी सी लड़की रूथी दिखाई देती है जोकि जंगली चीजों से बने सामन को जेन को बेचती है फिर जेन होटल में पहुचकर अपने फ्रेंड्स के साथ में जोकि उनके टेकिंग के रास्ते से थोड़ी दूर जंगलों में था जिसे पहले जेन मना कर देती है लेकिन बाद में वो भी राजी हो जाती है जंगल में घंटों चलने के बाद भी उन्हें वहाँ पर कुछ नहीं मिलता और फिर वो एक एसी जेकर पर पहुच जाते हैं ज लेकिन ढलान होने की वज़े से एक के बाद एक सभी गिरने लगते हैं सभी जेसे तेसे उस तूटे हुए पेड़ से अपनी जान बचाते हैं लेकिन गेरी इतना खुश किसमत नहीं था वो उस तूटे हुए पेड़ की चपेड़ में आ जाता है जिससे कि उसका शरीर परचाई दिखाई दिती है लेकिन वहाँ पर उन्हें कोई नहीं बिलता फिर जल्दी ही वहाँ पर बारिश होने वाली थी और सभी गेरी की डेड़ बॉड़ी को महीं छोड़कर आगे चल देते हैं और फिर वापस से काफी गंटे चलने के बाद भी वह उस रास्ते पर नही देती है लेकिन वहाँ पर देखती है तो उसे कोई नहीं दिखता अगली सुबह सभी जब अपनी नीन से जाकते हैं तो उन्हें यह पता चलता है कि जहां पर वह पुरी रात से सो रहे थे वह एक ग्रेवयर्ड याने कब्रिस्तान है और मिला उन्हें वहाँ पर कहीं नहीं तबी अचानक लुईस सभी को ये बताता है कि उनके फोन्स गायब हो रहे हैं और वो डर के मारे मिला को ढूंटते हैं और जंगल में जैन को रूती दिखाए देती है जो कि उसे टाउन में मिली थी जिसके पीछे एडम भागता है लेकिन उसका पेर एक ट्रैप में फस जा एडम पूरा के पूरा उस जमीन में बने हुए गड़े में घुष जाता है उर डारलस जब उस गड़े में अंधर जाने की कोशिश करता है तो वहाँ पर उस गड़े के अंदर एक साप होता है जेन डारलस और लुईस को जंगल से बागने को कहती है क्योंकि उससे ये लगता है कि कोई उनके पीछे है और उन्हें मारने की कोशिश कर रहा है जेन और सभी जब उस जंगल से बाग रहे होते हैं तो उन्हें वहापर एक लकड़ी का केबिन मिलता है जिसके अंदर अजीबों गरिब एक्विपमेंट्स और हत्यार होते हैं उन सभी को ये समझ नहीं आता कि आखिरकर यहां पर है क्या फिर तभी अचानक वहापर उन्हें किसे के आने की आहाट होती है और जब वे केबिन के खिड़की से बाहर देखते हैं तो दो अजीब से बड़े बड़े लोग एडम को बांध कर ला रहे होते हैं जैन लुइस और डारलर्स केबिन में रखे हत्यारों की मदद से उन अजीब आदमी को डराने की कोशिश करते हैं लेकिन वो जिस भाषा में बात करते हैं वो जैन और बाकी लोगों को समझ नहीं आती वे दोनों अजीब सी भाशा में जेन से कुछ कहते हैं लेकिन इतने में एडम उठकर खड़ा हो जाता है वो लकड की मदद से उन दोनों में से एक आदमी को पीट पीट कर मार डालता है एडम उस आदमी के चेहरे पर इतनी बार लकड़ी से वार करता है कि उसका चेहरा फट जाता है और वो मर जाता है जिसे देखकर दूसरा आदमी डर जाता है और वहाँ से भाग जाता है और फिर एडम सभी से ये कहता है कि उसे लगा कि उन दोनों आदमियों ने उसकी गल्फरेंड मिला को मार दिया और इसलिए उसने उन पर हमला किया जिसके बाद वो महां से निकल जाते हैं तबी रास्ते में एडम और बाकी लोगों को मिला दिखाई देती है जिसे कि वो मरा हुआ समझ रहा था और वो उसे भी अपने साथ बाहर की तरफ ले जाते हैं जब सबी जंगल से बाहर की तरफ भाग रहे होते हैं तो डारलस भी एक ट्रेप के चपेट में आ जाता है जिसस कि लूइस को गायब कर देते हैं और फिर जेन और बाकी के ग्रूप को यह मैसूस होता है कि यह जंगली लोग उनके चारों तरफ हैं जो कि उन्हें घेरे हुए हैं जिन से बचने के लिए सबी वहां से जी जान से भागते हैं और भागते भागते मिला एक ट्रेप के अंद अब जेन और डारलस जंगल से बाहर निकलने की पूरी कोशिश करते हैं लेकिन वो उस जंगल से भाग नहीं पाते और आखिरकार एक एक करके उन्हें पिवे जंगली लोग पकड़ लेते हैं और फिर यह सीन यहीं पर कट हो जाता है अब जेन के फादर अपने घर में होते हैं और वे वहाँ से भी जेन की चिंता करते हैं और जेन की स्टेप मदर उससे यह कहती है कि वो जेन की चिंता ना करें और वो उसके बच्चों के बारे में सोचे इधर जब जेन को होश आता है तो वो अपने आपको एक गड़े में पढ़ा हुआ पाती है जहां पर बहुत लूइस और डारलस के साथ में कहीं पर ले जाया जाता है और चलते चलते वे एक isolated area में पोच्छते हैं जिसके अंदर एक पूरा के पूरा गाउं बसा हुआ था और उस इलाके के लोग अलग अलग कामों में लगे हुए थे जो कि किसी भी normal गाउं में होते हैं उन्हें एक कमर आदमी का मडर किया था जो कि जंगल में शिकार पर अपने भाई के साथ गया हुआ था मरे हुए आदमी का भाई जज विनेबल से ये कहता है कि उनके जानवरों के ट्रैप में एक लड़का फस गया था जिसे कि वो बाद में छोड़ने वाले थे लेकिन उन पर जैन और उस के लिए जैन के पास कोई भी सबूत नहीं था जिसके बाद जज एडम को मौत के सजा सुना देता है क्योंकि एडम ने कई बार उनके लोगों के साथ टाउन में भी गलत वेवार किया और फिर रूती भी एडम को आडेंटिफाई कर लेती है कि उसी ने उस आदमी को मारा थ एडम को मौत के सजा सुना जाती है और जैन और बाकी के लोगों को जिंदगी भर के लिए अंदकार के सजा क्योंकि उन्होंने एडम के जूटी कवाई दी थी फिर हम यह देखते हैं कि एडम को सजा देने के लिए लाया जाता है जहां पर जैन से यह पूछा जाता है कि ए नेचरल है बारी लोग आकर यहां पर घुश जाते हैं और नेचर के रिसोर्स को खराब करते हैं विनेबल के पुर्वजों ने फाउंडेशन नाम की कम्यूनिटी बनाई थी जो की पूरी तरह से नेचर से अपनी जरूरते पूरी करते थे एडम को अपने दोस्तों के सामने ठीक उसी तरह से मारा जाता है जैसे कि उसने उस शिकारी को मारा था जो की बहुत ज़्यादा दर्दनाक मोद थी और बाकियों को डार्कनेस के सजा सुनाई थी मतलब कि उन्हें जिन्दगी भर अंधरे में रहना था जिसके बद लूइस को पकड़कर गर्म सरीय से उसकी नहां के फोर दी जाती है और उसे एक अंधरिक गूफा में धकेल दिया जाता है और फिर अब यही होने वाला था जैन और डार्यस के साथ में लेकिन जैन अपना दिमाग लगाती है और विनेबल से कहती है कि डार्लस एक नोन प्रॉफिट और्गनाइजेशन चलाता है जो कि उसकी जान बचे फिर जैन अपने आपको ये बोल कर उन्हें सोब देती है कि उसके परिवार में कोई भी विमारी नहीं है और उससे हेल्थी बच्चे पैदा किये जा सकते हैं वो किसी भी मर्द के बच्चा पैदा करने के काम आ सकती है और फिर जैन भी अपनी सजा से ब इनेबल के साथ में उसकी बीवी बनके बितानी थी अब यहां पर स्कॉट यानि की जेन का पिता काफी लंबे समय से जेन को ढूंड रहा था लेकिन उसके हाथों में हर बार नाकामी लग रही थी फिर अचानक होटल मेनेजर उसे ही बताती है कि उसने लोगों से ये सुना है क कि पहाड़ों में कुछ ऐसे लोग रहते हैं जो कि सन 800 के आसपास जंगलों में बस गए ये सोचकर कि जब भी अमेरिका में युद्ध होगा तो वो बच जाएंगे और अपनी कम्यूनिटी बनाएंगे टाउन के सभी लोगों को फांडेशन नाम के उस ग्रूप के बारे मे और होटल मेनेजर उसे अपने कजीन से मिलवाती है जो कि स्कॉट की मदद कर सकता था क्योंकि उसे भी फांडेशन के लोगों से बदला लेना था और होटल मेनेजर का वो कजीन जंगलों के पाड़ों से वाकिफ था इसकॉट जल्दी कूपर के साथ में जंगल में पहुशता है लेकिन कूपर पहले ही ट्रैप में फसकर मारा जाता है और इसकॉट उसके गन और उसके बाकी के एक्यूपमेंट्स को लेकर आके बढ़ता है चलते चलते रात हो जाती है लेकिन इसकॉट को कुछ भी नहीं मिल पार् सिय आता और फांडेशन के लोग सकोर्ट को पकड़कर अपने गाओं में ले आते हैं। जहांपर डार्लस सकोर्ट को मिलता है और जैन ही अपने पिता के हाथ में तीर मारकर उसे विनेबल के पास में लाती है जहां पर वो उसे अंदकार के सजा सुना देता है इस्कोर्ट को यह समझ नहीं आता कि आखिरकार उसकी बैटी जेन उसे पेचान क्यों नहीं रही है और वो आखिरकार ऐसा क्यों कर रही है तभी रात के समय में जेन विनेबल से बचकर अपने पिता को छोड़वा लेती है लेकिन डारियस उसे पकड़ लेता है जेन डारियस को भी अपने साथ में भागने को कहती है लेकिन डारियस वही रुकने का डिसीजन लेता है अब जेन अपने पिता इसकोट के साथ फाउंडेशन से बाहर निकल नहीं वाली थी लेकिन वो ये देखते हैं कि बाहर जाने के सबी रास्ते बंद होते हैं तब ही चोटी बच्ची रूथी वहाँ पर आकर दोनों को बाहर जाने का दूसरा रास्ता दिखाती है जो कि उसी गुफा से गुजरता था जहाँ पर लोगों के आके फोड़ कर उन्हें अंदकार के सजाया सुनाई जाती थी फिर जेन और इसकोट जल्दी उस गुफा में पहुच जाते हैं जहाँ पर वो ये देखते हैं कि कई सारे लोग पहले से ही सजा काट रहे थे जेन को उस गुफा में लूइस दिखाई देता है जिसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब थी और जेन लूइस को इस हालत से चुटकारा दिलवाने के लिए इसकोट की बंदुक से मार डालती है फिर जैसे तेसे जेन अपने पिता के साथ में वहां से बाहर आती है लेकिन तब तक फांडेशन के लोग उनके पीछे पड़ जाते हैं जिने मार कर जेन आगे बढ़ती है और दोनों घायल हो जाते हैं लेकिन फिर भी फांडेशन के लोग उनका पीछा नहीं छोड़ते और वो कई बार उन्हें चक्मा देकर बाहर आते हैं जेन और स्कोट भागते भागते सड़क के किनारे तक आ जाते हैं और उन्हें वहाँ पर वही लोग दिखाई देते हैं जिनका जगड़ा जेन से बार में हुआ था वो लोग भी फाउंडेशन से दुश्मनी रखते थे क्योंकि उनका एक नेफ्यू छे साल पहले जंगलों मे गायब हो गया वे सभी लोग फाउंडेशन के लोगों पर गोलिय चलाते हैं और बदले में वो भी उन लोगों को मार देते हैं जेन अपने पिता के साथ में उन लोगों के ट्रक में बेड़ जाती है और तब भी वहाँ पर विनेबल भी आ जाता है विनेबल अपनी पत्नी जेन को आवाज लगाता है लेकिन तब तक वे लोग वहाँ पर आग लगा कर भाग जाते हैं और विनेबल बस उन्हें भागता वा देखता रहता है अब इस बात को कुछ महीने बीच जाते हैं और जेन अपनी पुरानी जिंदगी में लोड जाती है फिर एक दिन होता ये ह कि जब जेन अपने घर पर पहुचती है तो वहाँ पर विनेबल दिखाए देता है और वो भी मौडरन कपड़ों में जेन को ये फिल होता है कि वो प्रेगनेंट है और विनेबल उसका बच्चा लेने के लिए ही वहाँ पर आया हुआ है जेन को विनेबल को अपने घर पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो एक पल को यह सोचती है कि वो विनेबल को माँ डाले लेकिन विनेबल उसकी पूरी फैमली को कत्म कर सकता था जैन कोई भी गलत कदब नहीं उठाती और वहीं रूख जाती है वो विनेबल से डिल करती है कि अगर वो उसकी फैमली क कुछ नहीं करें तो वो उसके साथ में जरूर चलेगी जिसके बदले में विनेबल भी उससे यह प्रॉमिस करता है कि वो जैन की फैमली को कुछ नहीं करेगा बदले में उससे जैन और उसका बच्चा चाहिए जिसके बाद हम यह देखते हैं कि जैन विनेबल की वैन में ब पार्ट में आपको वो स्लेशर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन इस्टोरी वस अगर हम देखें तो ये मूवी एक बहुती बहतरिन मूवी है देखा जायता ये मूवी काफी बहतरिन है लेकिन हम इस मूवी के ट्रेडिशनल विलन कैनी ठ्री फिंगर और डॉलनट को मिस करते हैं और ये तीनों ही रॉंग्टन मूवी के खुकार विलन माने जाते हैं लेकिन इस पार्ट में फांडेशन नाम के कम्यूनिटी है जो की सन अटरा सो से इन जंगलों में नेशरल रिसोर्सेस पर आशित होकर रहते हैं फांडेशन के लोग बारी लोगों को यहां पर आने गुस्पेट के सजा देकर मार डालते हैं या फिर उन्हें केदम रखते हैं लेकिन उन्हें कभी भी वापस जाने नहीं दिया जाता क्योंकि अगर वह बाहर चले जाएंगे तो उनकी पॉल खुल जाएगी टाउन में रहने वाले लोगों को यह पता था कि फांडेशन अगलों में पहुच जाती है और इसका अंजाम बहुती ज्यादा बुरा होता है लेकिन एनीहाव जैन और डारियस बच जाते हैं जैन को तो इसके पितात को बचा लेते हैं लेकिं डारियस वहीं फांडेशन में रुकने का फेसला लेता है जैन वेने बल के बच्चे की वापस जेन के पास आता है तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करेंगा क्योंकि और भी कई सारे वीडियो जिल्दी ही आने वाले हैं कर दोड़ियो जिल्दी ही आने वी आने वाले ही आने वाले हैं झाल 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 झाल